तो वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सबका। तो बहुत दिनों के बाद हम आ रहे हैं, तो 6 से लेकर 13 अगस्त तक जितने भी इम्पोर्टेंट छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर है इसको देखेंगे, साथ में कुछ नेशनल और इंटरनेशनल का है इसको भी ऐड करेंगे। ओके, ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि ये वीडियो आने वाले जितने भी एग्जाम है, चाहे हॉस्टल वार्डन हो, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को दोस्तों अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो। चलिए देखते हैं। तो पहला प्रश्न आप लोग के सामने है। देखिए, राज्य शासन के आयुष संचालनालय द्वारा राष्ट्रीय आयुष मिशन के अंतर्गत प्रदेश में कितने आयुष ग्राम विकसित किए जाएंगे? तो ऑप्शन यहाँ पर है और इसका जो सही आंसर है, correct answer option number C है 146। ओके, ऐड कीजिएगा, देखते हैं इसके संबंध में। तो याद रखें दोस्तों कि राज्य शासन के जो है आयुष संचालनालय द्वारा राष्ट्रीय आयुष मिशन के अंतर्गत प्रदेश में जो है 146 आयुष ग्राम विकसित किए जाएंगे। इसका उद्देश्य यही है कि देखिए लोगों को जो है पेड़ पौधों के जो है औषधि गुणों के बारे में उनको जागरूक करना है और इसके साथ ही दोस्तों पौधारोपण और संरक्षण को जो है बढ़ावा देना है, है ना। ऐड कीजिएगा दोस्तों कि है ना, राष्ट्रीय आयुष मिशन के तहत कितने 146 आयुष ग्राम विकसित किए जा रहे हैं। ओके, तो ये पॉइंट है ना, ध्यान दीजिएगा कितने 146। ओके, चलिए ये अगला प्रश्न है। देखिए, गुरु घासीदास तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व गठित होने के बाद राज्य में कुल कितने टाइगर रिजर्व हो जाएंगे? तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों इसको, है ना। इसका जो ऑप्शन है और इसका जो सही आंसर है, correct answer option number C है 4। ओके, ऐड कीजिएगा, देखते हैं इसके संबंध में। याद रखें दोस्तों कि राज्य में जो है गुरु घासीदास तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व जो है गठित किया जाएगा हाल ही में दोस्तों राज्य सरकार के जो है कैबिनेट के निर्णय के बाद ना। ध्यान दीजिएगा कि गुरु घासीदास तमोर पिंगला को टाइगर रिजर्व के रूप में अधिसूचित कर दिया गया है और मनेंद्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर और कोरिया, सूरजपुर और आपका बलरामपुर जिले में स्थित दोस्तों गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान और तमोर पिंगला अभ्यारण्य के क्षेत्रों को सम्मिलित करते हुए ध्यान दीजिएगा दो हज़ार आठ सौ उनतीस दशमलव तीन सौ सतासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में दोस्तों गुरु घासीदास तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व गठित किया जाएगा ना। ध्यान दीजिएगा इसका क्षेत्रफल कितना है ना। इसको मिलाकर दोस्तों छत्तीसगढ़ में जो है कुल अब जो है कितने 4 जो है टाइगर रिजर्व हो जाएंगे। ओके, ऐड कीजिएगा। और भी है इसके संबंध में ध्यान दीजिएगा कि राष्ट्रीय गुरु घासीदास उद्यान की जो स्थापना है 1981 में किया गया था और उस समय जो है क्या नाम था, तो उस समय याद रखना है दोस्तों संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान था। और गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान नाम कब पड़ा, तो 2001 में जो है नाम परिवर्तन किया गया है। ओके, और ये राज्य के दोस्तों सभी उद्यानों में क्या है सबसे बड़ा जो है राष्ट्रीय उद्यान है और इसका विस्तार याद रखना है मनेंद्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, एमसीबी और कोरिया और आपका सूरजपुर, 3 जिला में जो है इसका विस्तार है। ओके, और वहीं तमोर पिंगला अभ्यारण्य दोस्तों राज्य का जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जो है अभ्यारण्य है। इसकी जो स्थापना है ध्यान दीजिएगा 1978 में की गई थी।
और ये दोस्तों याद रखना है कि ये जो है सूरजपुर जिला में है। ओके, तमोर पिंगला अभ्यारण्य किस जिले में है? तो सूरजपुर जिला में है, रामकोला गांव की गोद में स्थित है। ओके, ऐड कीजिएगा ये सब पॉइंट को, मैं कहीं से काटूंगा नहीं दोस्तों, आप लोग ऐसे ही देख लीजिएगा, कल से पेपर शुद्ध से आएगा, है ना। चलिए ये वाला प्रश्न देखेंगे। देखिए हाल ही में चर्चित कुमेली जलप्रपात यह किस जिले में स्थित है? तो वर्षा का सीजन चल रहा है, बहुत सारा जलप्रपात है ना, बहुत से हम जलप्रपात देखने को मिलेंगे नए नए। तो इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर देखिए डी है, ये सूरजपुर में है। कुमेली जलप्रपात ये सूरजपुर जिला में है। ओके, उसी प्रकार आपको ये भी याद रखना है दोस्तों कि है ना, देखिए कुमेली ये जलप्रपात सूरजपुर जिला में है और इसके पास ही दोस्तों सोखनिया बांध है, है ना, ऐड कीजिएगा सोखनिया बांध। और कुंदरू घाघ जलप्रपात ये भी दोस्तों आपका सूरजपुर जिला में है, पिंगला नदी पर। और रक्सगंडा जलप्रपात ये रिहंद नदी पर है, सूरजपुर जिला में ही। तुर्रा पानी, सारासोर और है ना झो जलप्रपात ये भी किस जिले में है? तो आपका ये सूरजपुर में। ओके, तो ये सब पॉइंट है, ध्यान दीजिएगा। चलिए ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए छत्तीसगढ़ सरकार ने हाल ही में नगरीय निकायों में एक बड़ा बदलाव किया। इसके अनुसार किस नगरीय निकायों के अध्यक्षों के पास पहले जो वित्तीय अधिकार थे वे अब खत्म कर दिए गए हैं? ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को। और इसका जो सही आंसर है, correct answer option number C, उपरोक्त दोनों। ओके, नगर पंचायत और नगर पालिका दोनों, ठीक है, दोनों के जो है वित्तीय अधिकार खत्म कर दिए गए हैं अध्यक्षों के, है ना। देखते हैं इसके संबंध में। याद रखिए दोस्तों कि छत्तीसगढ़ सरकार ने हाल ही में जो है नगरीय निकायों में एक बड़ा बदलाव किया है और इसके अनुसार नगर पंचायत और नगर पालिका अध्यक्षों के पास पहले जो वित्तीय अधिकार थे वे अब खत्म कर दिए गए हैं। और जो है इन जो है निकायों में वित्तीय अधिकार किसको दिए गए हैं? तो याद रखना है मुख्य कार्यपालन अधिकारी मतलब सीएमओ को दे दिए गए हैं। ठीक है, ये अधिकार किसके पास होंगे? तो सीएमओ के पास होंगे। ओके, और ये भी है कि भुगतान संबंधी दोस्तों सभी जो है जानकारी अब अध्यक्ष को तीन दिन के भीतर दी जाएगी, है ना। बाकी यही है कि अधिकार छीन के किसको दिए हैं? सीएमओ को। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए हाल ही में चर्चित ठाड़ पानी जलप्रपात यह किस जिले में स्थित है? तो ठाड़ पानी जलप्रपात, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को, नॉइस के लिए माफ़ी चाहता हूँ मैं। और इसका जो सही आंसर है, correct answer option number C है, खैरागढ़ छुई खदान गंडई। ओके, तो यह ठाड़ पानी जलप्रपात किस जिले में है? खैरागढ़ छुई खदान गंडई। देखते हैं इसके संबंध में। देखिए जलप्रपात स्पेशल है, जितने भी नए नए जलप्रपात हैं, है ना, दिमाग में बैठा लीजिएगा। तो ठाड़ पानी जलप्रपात दोस्तों ये खैरागढ़ छुई खदान गंडई जिला में है और ये तीरथगढ़ जलप्रपात के समान है। बाकी यही कि छुई खदान विकास खंड के अंतर्गत साल्हेवारा के जो है, है ना, आगे जो है गांव सरई पतेरा के पास स्थित है। आप लोग गए हैं तो कमेंट्स करिएगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि उसी प्रकार जो है सारबिलो, सारंगढ़ बिलाईगढ़ में आपका जो है ये मकरी जलप्रपात है। मकरी जलप्रपात किस जिले में? सारबिलो में है।
और गोमर्डा जो अभ्यारण्य है दोस्तों ये सारबिलो में ही आता है आप, ओके, सारंगढ़ बिलाईगढ़ में। और गोमर्डा अभ्यारण्य के अंदर याद रखना है कि खापन जलाशय और खोखरा नाला माड़ो सिल्ली जलप्रपात ये गोमर्डा अभ्यारण्य के अंतर्गत है, ठीक है। जिला की बात करें तो सारबिलो, ओके, ऐड कीजिएगा, ओके। चलिए बाकी ये वाला भी आप देख लीजिएगा, बहुत न्यूज़पेपर में है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, सभी जलप्रपात को कोई भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, है ना। तो करिया डोंगरी जलप्रपात ये है आपका मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी में है, ओके। बाकी यही है कि ये जो है जलप्रपात देखिए मानपुर रोड पर लगभग पाँच किलोमीटर की दूरी पर थर्ड नाला धोबेबंड के ठीक सामने पहाड़ी पर स्थित है, ओके। चलिए ये लास्ट जलप्रपात है, इसको भी देख लीजिएगा कि मांदा, मांदा घाट जलप्रपात ये आपका किस जिले में है, तो कबीरधाम में है, ओके। मांदा घाट जलप्रपात में दोस्तों तीन जो है सुंदर झरने भी है, ओके। तो ये ध्यान दीजिएगा, मांदा घाट जलप्रपात किस जिले में है, तो कबीरधाम, ओके। चलिए ये अगला प्रश्न है, देखिए हाल ही में चर्चित विश्व प्रसिद्ध नांग पंचमी का मेला कहाँ लगता है, तो नांग पंचमी का मेला दोस्तों ध्यान दीजिएगा हाल ही में है ना मनाया गया नांग पंचमी। तो इसका जो सही आंसर है correct answer option number A है दल्हा पहाड़, ओके, ऐड कीजिएगा। तो याद रखिएगा दोस्तों कि दल्हा पहाड़ यहाँ पर दोस्तों साल में जो है एक बार मेला लगता है नांग पंचमी के दिन। और पहाड़ के ऊपर, दल्हा पहाड़ के ऊपर दोस्तों नागेश्वर, विश्वेश्वरी और नागेश्वरी देवी का मंदिर है। और यहाँ दोस्तों पहाड़ के ऊपर सूर्यकुंड भी है और इसका मान्यता यह है कि इसका जो है जल पीने से बीमारियाँ दूर हो जाती है और कुंड का जो है पानी कभी सूखता नहीं है, ओके। और पहाड़ पर दोस्तों चतुर्भुज तालाब भी है, ओके। तो ये सब पॉइंट है, है ना, न्यूज़पेपर के आधार पर है, ध्यान दीजिएगा। चलिए ये अगला प्रश्न है, देखिए हाल ही में किस जिला अस्पताल को राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक प्रमाण पत्र मिला है, तो ऑप्शन है यहाँ पर, इसका जो सही आंसर है correct answer option number B है बलौदा बाजार, ओके, ऐड कीजिएगा। देखते हैं इसके संबंध में। याद रखें दोस्तों कि बलौदा बाजार भाटापारा जिला को दोस्तों है ना जिला अस्पताल, यहाँ पर जो है बलौदा बाजार है ना, बलौदा बाजार भाटापारा जिला अस्पताल को क्या राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक प्रमाण पत्र मिला है। और राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक प्रमाण पत्र दोस्तों जिसे क्या है एन क्यू ए एस भी कहा जाता है, ओके। बाकी यही है कि अस्पतालों में दोस्तों दी जा रही जो है सेवाओं की गुणवत्ता उसको जांचने के लिए भारत सरकार के दोस्तों स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग की ओर से इसे शुरू किया गया मूल्यांकन व्यवस्था है, ओके। तो ऐड कीजिएगा बलौदा, बलौदा बाजार जिला अस्पताल, ओके। चलिए ये अगला प्रश्न है, देखिए किस राज्य में भारत की पहली 24 घंटे सातों दिन ग्रेन है ना एटीएम अन्नपूर्ति लॉन्च की गई है, तो ऑप्शन यहाँ पर है और इसका जो सही आंसर है correct answer option number B है उड़ीसा, ओके, ऐड कीजिएगा। ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि उड़ीसा की जो है राजधानी भुवनेश्वर में भारत की जो है पहली 24 घंटे सातों दिन है ना ग्रेन एटीएम जो है अन्नपूर्ति लॉन्च की गई है। और ये जो पहल है दोस्तों विश्व खाद्य कार्यक्रम और उड़ीसा सरकार द्वारा मिलकर की गई है। बाकी ऐड कीजिएगा कि उड़ीसा जो है 24 घंटे सातों दिन ग्रेन एटीएम लॉन्च करने वाला ये पहला राज्य है भारत का, ओके। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत से कितने एथलीटों ने भाग लिया था, तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा।
और इसका जो सही आंसर है correct answer option number B है 117। ओके, ऐड कीजिएगा। ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत से 117 एथलीटों ने भाग लिया और इस ओलंपिक में भारत ने दोस्तों कुल जो है कितने छः पदक जीते हैं, एक रजत और पांच जो है कांस्य। पहला पदक मनु भाकर जी ने जीते, कांस्य पदक, ध्यान दीजिएगा। और वही है कि निशानेबाजी पदक जीतने वाली वे क्या है, पहली भारतीय महिला बनी है। ओके, और वही है मनु भाकर जी ने दोस्तों मिश्रित टीम 10 मीटर एयर पिस्टल में सरबजोत सिंह के साथ दोस्तों कांस्य पदक जीतकर भी क्या है ओलंपिक संस्करण में दो पदक जीतने वाली क्या है पहली जो है महिला, मतलब पहली भारतीय बनी है। ओके, ऐड कीजिएगा। और भी है दोस्तों इसके संबंध में ध्यान दीजिएगा कि स्वप्निल कुसाले जी ने निशानेबाजी में क्या, निशानेबाजी में तीसरा पदक कांस्य पदक जीता। पुरुष हॉकी टीम ने दोस्तों कांस्य पदक और नीरज चोपड़ा जी ने भाला फेंक में रजत पदक जीता। ओके, बाकी अमन सहरावत जी ने दोस्तों कुश्ती में जो है कांस्य पदक जीतकर भारत के जो है सबसे कम उम्र के जो है ओलंपिक पदक विजेता बने हैं। ओके, ऐड कीजिएगा दोस्तों कि इसका जो आयोजन है, इस ओलंपिक का आयोजन 26 जुलाई से 11 अगस्त तक किया गया। आप लोग शुभंकर देख लीजिएगा, स्लोगन देख लीजिएगा, ठीक है। कुल देश कितने, 206 देश भाग लिए। कुल खेल 32 खेल को शामिल किया गया है। नया खेल शामिल किया गया है, ध्यान दीजिएगा कि नया खेल जो है ब्रेकिंग है ना, ब्रेड है ना, ब्रेक डांसिंग है ये, ठीक है। ब्रेकिंग ब्रेक डांसिंग को इसको शामिल किया गया है, ठीक है। और ध्वजावाहक ध्यान दीजिएगा कि ओपनिंग सेरेमनी में ध्वजावाहक पीवी सिंधु जी और शरद कमल जी थे। क्लोजिंग सेरेमनी में दोस्तों मनु भाकर व पी आर श्रीजेश थे, ठीक।